Hello and welcome friends, आज की ये वीडियो Microsoft Excel को लेकर के बना रहा हूँ और Excel में, आज की इस वीडियो में काफी interesting भी है क्योंकि अगर आप Excel यूजर हैं तो आप को भी इस तरह की जरुवत पढ़ सकती है अब सवाल क्या है वो समझिएगा हमारे के student है जिनका कहना है कि सर क्यों न एक ऐसा button design कर दिया जाए कि उस button पर जब हम click करें तो add हो जाए एक ऐसा button design किया जाए कि जब हम उस पर click करें तो percentage calculate हो जाए और एक ऐसा button बनाया जाए जिसके हम click करें तो grade भी calculate हो जाए तो जब हम चाहें, जिस भी number का चाहें, जिस भी total का चाहें, total भी हो जाएं, सारा कुछ calculation हो जाएं उस button पे click करने से, यानि एक तरह का हम calculation button design करना चाहते हैं, आइए देखते हैं ये कैसे होगा, सबसे पहले क्या करना है, Excel को open करना है, तो यहाँ पर ये Excel को open कर रहा हूँ, य Microsoft Excel का 2021 version है, यहाँ पर click करके और इस तरीके से आ जाएंगे, अब यहाँ पर देख सकते हैं, यह हमारे पास कोई data नहीं है, तो मैं जल्दी से एक data prepare कर लेता हूँ, और data कुछ इस तरीके का होगा, आपको देखा भी देता हूँ, ठीक है, अब यहाँ पर देख सकते हैं, यह data हमारे पास आ चुका है, ठीक है, अब हमें काम करते हैं, काम क्या करेंगे, यहाँ से developer tab पे जाएंगे, developer tab अक्टिवेट करना मैंने सिखाया है, अगर आपके में developer tab नगी भी अक्टिवेट है, तो आप view पे जाके, यहाँ से macros पे जा सकते हैं, और यह macros पे जाने का पाइक option आएगा, macro को record कर लिजेगा, ठीक है, इसमें हम क्या कर रहे हैं, इसमें हम addition calculate कर रहे हैं, तो यहाँ पे मैं इसे नाम दे देता हूँ, add, क्या नाम दे दूगा, इस macro को नाम दे दिया, add, और यहाँ पर चाहिए तो आप कोई shortcut की ऐसा assign कीजेगा, जो की shortcut की अब तक दी नहीं गई है excel में, ठीक है, यानि कि अगर shortcut की repeat होगी, तो दिकत करेगी, तो मैं फिलहाल इसको छोड़ी देता हूँ, यहाँ पर आप description डाल सकते हैं, इसके बारे में, फिलहाल ok करते हैं, और अब हमारा macro record होने लगा है, अब यहाँ पर is equal to का निशान लगाएंगे, sum क function लगाएंगे, और यहाँ से इन सब को total कर लेंगे, तो यह total हो गया, इसको बंद करेंगे, एंटर करेंगे, और एंटर करने के बाद इस पर double click करके drag कर देंगे, तो यह सब का आ जाएगा, ठीक है, इस तरीके से कर लेंगे, ठीक है, अब क्या करना है, अब यहाँ पर control ले करने के बाद अब हमें एक काम और करना है कि यहां पर percentage calculate करना है लेकिन percentage भी calculate करने के पहले हमें एक काम करना है यहां से वापिस view पे जाके और यहां से macros पे जाके और इसको stop recording कर देना है क्या करना है stop recording ठीक है तो यह stop recording कर दिया हमने यहां पर हमारा total हो गया है देख सकते हैं अब एक काम करेंगे हम यहां से insert पे जाएंगे और insert पे जाके यहां पर शेप पे जाएंगे और एक अच्छे shape लेकरके यहां पर इस तरह के से इसको drag कर वा लेंगे और drag कर वाने के बद इसका color हो गए अचा है तो आप बदल सकते हैं और यहां पर इसको नाम दे देशन तो आप यहाँ पर total ही लिख सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है तो यहाँ पर total ही कर लेते हैं और total करने के बाद क्या करना है यहाँ पर जैसे ही total करेंगे तो इसको select करिएगा इस तरीके से यहाँ से जाके इसको select कर लिजेगा और select करके इसे bold कर लिजेगा और bold करके यहाँ पर इसके click कर दीजेगा और यहाँ पर इसे center align कर दीजेगा और align करने के बाद एक बर और click करके इसे थुआ सो और बड़ा कर दीजेगा तो यह total का एक button हमारे पास आ जाएगा ठीक है लेकिन यह button काम करेंगा जाए इस पर जाके click करेंगे और यहाँ से right click करके और assign macro पे जाएंगे और यह add वाला हम यहाँ पे ok कर देंगे यानि इसमें add वाला हमने अब add कर दिया है ठीक है अगर मैं इसको हटा भी देता हूँ अब तो भी कोई record नहीं ठीक है लेकिन फिलहाल इसको हम लगाते हैं लगाते हैं इसको ऐसे अब percentage calculate करना है तो percentage के ऐसे calculate होगा तो percentage के लिए भी फिर वही view पे जाके macros पे जाके record macro पे जाके इस बार मैं PER लिखता हूँ PER चेक है और यहाँ पर ok कर देता हूँ अब यह recording चालू है यहाँ पर जाके is equal to का निशान लगाना है marks बहुत कमा है 17-12% बाकी यहाँ पर अलग-अलग marks आपको दिखाई पड़ी रहे होंगे अब हम वापिस क्या करेंगे macros पे जाके और यहाँ से stop recording कर देंगे यानि recording हमारी stop हो गई वापिस वही काम कि insert पे जाके shape पे जाके click करके यहाँ से जाके और एक और जो है इस तरीके से आपको button बना लेना है अब यह button हमारा इस तरीके से आ जाएगा और जब आ जाए तो इस पे click कर दीजिए और click करने के बाट क्या करना है यहाँ पे right click करना है और assign macro पे जाके यहाँ से percentage वाला select करके okay कर देना है तो यहाँ पर यह percentage वाला button भी बनके त्यार हो गया तो यहाँ पर कर देते हैं percentage इस तरीके से मैंने लिख दिया है percentage और चाहे तो इसका color size वगरा भी बढ़ा सकते हैं आप किस तरीके से home पे जाएंगे और यहाँ से size पहले बढ़ा लेते हैं और इसे bold कर लेते हैं और bold करके थोड़ा सा और size बढ़ाएंगे इस तरीके से यह और इस पे click करके और इस पे click कर देंगे तो यह देखें यह percentage का भी button बनके त्यार है लेकिन यह काम कैसे करेगा इस पे जाके right click करेंगे assign macro तो assign macro तो हमने करी दिया था percentage ठीक है तो यह अब percentage का भी button बनके त्यार ठीक है अब हमें average करना है तो average के लिए फिर वापिस वही जाकर इस बाद developer tab में चलके करते हैं developer tab में जाके record macro पे जाके और यहाँ पे a, b, e, r कर देते हैं ever के नाम से और यहाँ से ok कर देते हैं और फिर वही कि यहाँ पे जाके और फिर जो है click करेंगे is equal to average का function लगाएंगे तो यह average यहाँ पे आ जाएगा function लग गया average का bracket open कर लिया यहाँ से जाके इसको select करेंगे जितना percentage आता है उतना ही average भी आता है बंद करके enter करेंगे तो average भी आपका आ जाएगा अब हमें average के लिए भी button बनाना है तो पहले तो हमें क्या करना है macros को stop करना है तो यहाँ से developer tap पे जाके stop recording कर देंगे यह हमारी macro जो record हो रही थी वो stop हो गई अब हमें क्या करना है यहाँ से insert tap पे जाके और shapes पे जाके shape एक ले लेना है और यह shape लेके यहाँ पर भी एक button बना लेना है तो यह button किसका होगा तो यह button जो होगा वो होगा आपका average calculate करने का तो average हमें कैसे मिलेगा क्या क्या करना पड़ेगा तो पहले तो हम यहाँ पर इसे change कर लेते हैं और change करने के बाद यहाँ पर shape outline पर जाते हैं और outline पर जाने के बाद इस पर click कर देते हैं और click करने के बाद यहाँ पर कर देते हैं A, B, E, R, A, G, E, average ठीक है और average करने के बाद यहाँ पर इसको select करेंगे और select करने के बाद यहाँ पर इस तरीके से इसकी size बढ़ा लेंगे और size बढ़ा लेने के लिए यहाँ पर जाके और bold कर देते हैं इसे और थोड़ा सा size बढ़ा लेते हैं या फिर इसको छोटा करके और यहाँ से center align वगरा करके इस तरीके से लिखिया जाते हैं अब क्या करना है यहां पर right click करके और यहां से assign macro पे जाना है और इस बार average यहां पे लिख देना यहां से ok कर देना है तो यह हमारा काम हो जाएगा असान और अब at last grade तो grade के लिए भी वापिस वही developer tab पे जाके record macro पे जाके और यहां पर grade grade के ही नाम से बना लेते हैं यह macro enter कर देते हैं अब यह macro record होना शुरू हो गया is equal to condition लगाएंगे if function लगाएंगे आप चाहे तो switch का भी इस्तमाल कर सकते हैं switch का इस्तमाल करेंगे तो क्या करना पड़ेगा switch लिख करके और आपको true देना पड़ेगा यहां पर क्या देना पड़ेगा true से समझना है सब्से पहले तो यहां लिखते हैं और तो आगे बढ़ेंगे ठीक है और सब्से पहले यहां पर करते 85 है 85 का यहां पर criteria देंगे तो सब्से पहले तो इसको select करना पड़ेगा average को ठीक है क्या हम यहां पे कर देते हैं A plus grade तो यहां पे A plus कर दिया है फिर कौमा लगाएंगे अगर ऐसा न हो तो कौनसा grade आ जाए यहां पर आ जाए A grade ठीक है कौनसा grade आ जाए A grade ठीक है और A grade आने के बाद फिर यहां पर इसी को स контр करेंगे और फिर यहाँ पर क्या दे देंगे यहाँ पर दे देंगे इस ग्रेटर देन इक्वल टू इस वर कर देते हैं 75 तो कौनसा ग्रेट आ जाए एक ग्रेट आ जाए फिर यहाँ पर कॉमा लगा देंगे और फिर यहाँ पर इसी को select करके is greater than equal to कर देंगे और is greater than equal to करने के बाद यहाँ पर 55 कर देंगे और 55 हो तो कौन सा grade आ जाए यहाँ पर आ जाए C grade ठीक है फिर comma लगा देंगे और comma लगाने के बाद यहाँ पर कौन सा grade आएगा comma लगाने के बाद यहाँ पर ग्रेड आएगा उसका नाम है डी ग्रेड तो अभी इसको सेलेक करके इस ग्रेटर देन इक्वल टू अब यहाँ पर कर देंगे 50, ऐसे में आ जाएगा डी ग्रेड और यह डी ग्रेड जब आ जाए तो आपको क्या करना है इन सब में से कोई भी कंडिशन टैली नहीं हो तो यहाँ पर वो बच्चा क्या हो जाए एफग्रेड पा जाए तो यहाँ पर एफग्रेड तक हमने दे दिया है और यहाँ पर देखिए इन में से कोई भी कंडिशन टैली नहीं कर रही है तो यह एक बच्चा एफग्रेड पा रहा है ठेक है और यहाँ पर आकर के क्या करना है आपको इस तरीके से यहाँ पर आईएगा तो इस पर क्लिक करिएगा और जब क्लिक करिएगा तो अभी क्या करना है अभी यहाँ पर पहले तो नाम दे देते हैं जैसे यहाँ पर grade कर देते हैं grade और grade करने के बाद यहाँ पर क्या करना है जैसी grade करेंगे तो इसको select करेंगे और select करके bold पर click करेंगे और grade पर थोड़ा सा इसकी size को बढ़ा लेते हूं यहाँ पर click करके यहाँ पर click कर देंगे तो यह इस तरीके से आ जाएगा और जब यहाँ पर right click करेंगे और assign macro पर जाएए और इस बार grade पर click करके okay कर दीजिए बस आपका काम हो गया है बहतरीन type का एक button बन करके तयार है चार चार button हमने बनाए है फाइदा क्या है इन सब को हटा देते है यह जो हमने calculate किया ना इन सब को हटाते है अब माल लीजिए कि total हमने calculate करना इन सब का ठीक हो सकता है number change हो जाए number हो सकता है यहाँ पर यह 10 के जगा 80 हो जाए 90 हो जाए कुछ भी हो जाए number कोई भी हो लेकिन जैसे ही total पर click करेंगे तो यहाँ total अपने आप आ जाएगा देखिए अपने आप आ रहा है percentage पर click करने से percentage भी अपने आ पाएगा अब देखिए यहाँ पर अगर कोई गरबड़ी होगी तभी percentage नहीं आएगा अब मा लिजे average calculate करना average पे click करेंगे average भी आ जाएगा तो यह average पे जैसे ही click किया तो average भी आ गया और grade पे click करते एक grade भी आपके सामने एकदम sequence देख लिजे एकदम बहतरीन तरीके से यह आ जाएगा अब कभी भी आपको total करना हो तो इन buttons के साहरे grade, total, calculate, सब कुछ calculate कर सकते ह यहाँ पर जाएंगे यह देखिए यह पहले यहाँ पर आएंगे तो यह आपके total हो गया percentage पर जाएंगे percentage आ जाएगा यह ध्यान रखिएगा कि number इधर उदर disturb नहीं ठीक है तो इस पे click करिएगा और यहाँ पर देखिए percentage पर क्लिक किया तो percentage आ गया, average पर पर क्लिक किया, grade पर क्लिक किया, ग्रेड आ गया, तो एक दम बहुत आसान है, उमीद करता हूँ, बात आपके समझ में आई होगी, कि ये कैसे करना है, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, तुशे शियर जरूर कीजेगा, साथी साथ कोई सवाल हो, तो कमेंट बॉक्स में जरूर चलिए, मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में, उमीद करता हूँ, वीडियो अच्छी लगेगी, थैंक्यू फर वाचिंग देस वीडियो